Hello everyone, welcome to our YouTube channel Destiny Commerce Academy. अपना next topic है Try and balance。 Try and balance क्या होता है? Third process of accounting cycle. पहली process हमने क्या किती? First time, उने क्या था recording. क्या क्या था? Recording, general entry और spend country book में. Second हमने किया था आपका classifying. क्या क्या था? Classifying. जिसमें हमने क्या क्या था? लेजर बनाये तो तो फॉर रण अपने पास आता है फिर अगे हैं के sneakers क्नों करेंगे सुमराइजिक क्या करते हैं सउमराइजिक ौैजीन कि थरण हम क्या करेंगे सम्वराइजिक करते या कि रिकोडिंग में में करते हैं जर्रյार्शुक है कि यह थर्ड स्टैप आता है आपका किसegut के रिगार्णग तो स्टेटमेंट ओफडविट स्ट्रेटर बैलेंस की रिगार्णग तो नेक्स्ट दिया गया है इसी डächst कि फिर आता है फाइनल अकाउंट इस बेश्ट ऑन दी आगे क्या रखा है या तो इसको आप ऐसे बोलो कि लेजर के डेबिट और क्रेट बैलेंस को लिखते हैं या फिर क्या करेंगे डेबिट एक राइट साइड ऑफ टोटल ओफ दा अकाउंट ओफ लेजर को हम लिख देते हैं कि फाइनल अकाउंट किसके उपर बेस होता है आपका ट्रायल बैलेंस के ओपर अर्थमेटिकल एकुरेशी जानने के लिए हम जो यूज करते हैं उसका ट्रायल बैलंस का ही हम यूज करते हैं गृद टू चैक कि अब दा इर्थमेकल को करने के लिए हम किसका Nousक करते हैं ट्राइल बैलंस का ठीक नूचक र्थमेटिकल एकुरेशी यह उर्थमारिकल एकुरेशी इर्थमारे जार्फमारेकल त्फ्ट्रामिय आल किसका जूत इकरेंगे खरते 17 एफिर टू नो Sudar P each account. हर account के balance को हमें जानना हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे? trial balance में हम लिखते हैं एक तो side debit और credit. दोनों side लिखते हैं अब कुछ जो आपके लेजिर होते हैं उनका balance debit होते है, कुछ के balance का क्या होता है? credit होता है. हम उसको लिख यहां पर यहां पर यहां पर यहां तो बैलंस बचेगा टू बैलंस सीडी यहां फिर यहां जाएकटे अब तो बैलंस बैलंस को अगर लिख के दिखाते हो इसमें पर आप उसको बड़ते हैं पर अब और तो र Sarov GET T तोटल यहनं कि अगर क्या होते जासी आकाउंट में लेगिस आपका दे रखा है के 5000 का रेखे een जि का चोड़ देंगे कि जो बैलनसा जीसकी सेम होती उसको क्या कर देते ह Went इग्नोर कर देते हैं इसलिए बुला गया है क्या Elimination of equal total total of debit and credit if equal then those account are eliminated and other are the same as the total method और बाकि सारे कैसे करेंगे इस total method की तरह हम यूज कर लेंगे जो लेजर का बैलेंस है नेक्सट में आता है सरु ट्रायल वैलेंस में क्या एर्र हो सकते हैं जी हा जुरूर हम क्या करते हैं किस किस तरह के एर्र होते सबसे पहले तो हम यहीं पता होना चाहिए देखी कि ट्रायल बैलन्स के अदर जो एरर दे रखेंए fust of all number one इसके अंदर रखा है आपका एर्र ओफ प्रिंसिपल दिया गए है ठीक है एर्र ओप्रिंसिपल में क्या कुछ दिर रखा है डू टू इन्सुफिशेंट नोलेज ऑफ अकांटिंग प्रिंसिपल यान नहीं है लाइक आपको यह नहीं पता कि पर्चेज और पर्चेज ओफ एसेट्स इसमें फरक होता है कि गूड्स को पर्चेज करना और एसेट को पर्चेज करना कहां कहां लिखना है अगर आपको यह नहीं पता तो इसको बोलते हैं एरर ओफ प्रिंसिपल कि आपको बेसिक प्रिंसिपल का ही नहीं पता है ठीक है तो इसके अंदर क्या कुछ दिया गया है देखी सबसे पहले ड्यू टू इंसुफिशेंट नोलेज ओफ अकांटिंग प्रिंसिपल ऐसा होता है फोर एक्जामपल आपने क्या किया परचेज ओफ मसीन मसीनरी को परचेज कर लिया दो हजार बे तो एंट्री क्या होनी चाहिए मसीनरी अकांट डाइबी टू कैस कांट लेकिन आपको नहीं पूल गए नो एंट्री इसमेड़ और त Basis जुम्ली बूक्स और जरनल या सब्सिद्टरी बूक्स तो किसमें टू एंट्री कंपंसेटिंग इच अधर वैल्यू यानिकि एक दूसरे के वैल्यू को दोनों एंट्रेंट क्या किया रेक्टिफाई कर दिया सुधार दिया गल्थ कर दिया कैसे एक्जांपल परचेज मशीनरी फोर ट्वंटी थाज़जड फ्रॉम आयूस रिकोड़ेड एटिन थाज़ड अब मशीनरी खरीदी तो मशीनरी एकाउंट डेबिट तू इससे खरीदी आयूस से तो आयूस कितना ना चीए 20,000 कितना ना चीए 20,000 तो आपने लिगिन आपने कर दिया कितना यहां पर आपने लिख दिया 18,000 कितना लिख दिया 18,000 यहां पर लिख दिया आपने 18,000 ठीक है ओके नेक्स्ट क्या दिया गया है नेक्स्ट दिया गया था और अंकित से खरीदी मशीनरी अंकित से खरीद तो क्या करेंगे मशीनरी एकाउंट डेबिट कितने की 18,000 की और 2 अंकित कितने का 18, लेकिन आपने रिकोर्ड कितना कर दिया आपने रिकोर्ड कर दिया तो आपने क्या किया देखो मसीनरी अकाउंट को डैबिट 18 से करना था वहां तो आपने कर दिया 20 से और जहां पर 20 से करना था वहां कर दिया 18 से ठीक है तो इसका इफेक्ट मसीनरी अकाउंट में तो कुछ व cookies Dollar पाएगा गया मसेंईरी अकाउंट में तो नेक्स्ट दिया गए असटेगाई आपने पास的人 of कोशन क्या दिया गए है के कर कमिशन के को मैंचिर अदिया के ऊक्शन और रिकोडिणड ऑफ पोश्टिड इन रॉंग खाते में कर दी या फिर रोंग बैलेंस लगा जया कहीं अकाउंट में या रोंग टोटलिंग कर दी या उसका बैलेंस गलत लिख दिया या फिर आपने किसी अकाउंट में घलत लिख दिया उसको बोलते हैं error of commission transaction are recorded and posted in the wrong manner recorded का मतलब तो आपने जर्णल एंट्री और पोस्ट्टीड आपने लेजर में वहां पर गडबड कर दी तो इसको बोलते हैं एर्र ओफ कमिशन अकाउंट नेक्स्ट मनाता है एर्र ओफ डुप्लिकेशन वें एंट्री और में ट्वाइस इन एक एंट्री को दो बार लिख दिया अकाउं तो इसको बोलते हैं क्या तो चेक अर्थमेटिकल एकुरेशी को चेक करते हैं कौन कौन सी कंडिशन होती है जहां पर एर्र होने पर ट्रायल वैलेंस आपको बता देगा कि यहां पर हुआ है निमबर वन पोस्टिंग ऑफ जर्नल टू लेजर अगर आप जर्नल से लेजर मे कुछ अलग लिख दिया तो पता चल जाएगा ओमिशन ऑफ पोस्टिंग ऑफ दा सम अकाउंट इज मेड आपने क्या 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 कुछ अकाउंट को पोस्टिंग करना आपने भूल गए हो या तो घलत पोस्टिंग कर दिया या पोस्टिंग करना भूल गई हो ठीक है या फि नेक्स्ट मनाता है कि बस्तिंग पोस्टिंग अगर आप cyclion करोंग अमाउंट्स से कर्दें किसे कर दें किसे रोंग इस रीकोड़ीं वन संस्ट जैसे आपने से इस्टिंग पोस्टिंग ऑफ स्टिंग 101 ं मेर्लफ कर Mehr आपने कितना कर दिया 110 रुपे पोस्टिट कर दी करना था 102 101 कर दिया आपने 110 तो इस टाइप की जो पोस्टिंग एरर है वो ट्राइल बैलेंस के थ्रू हमें पता चल जाती है नेक्स्ट बनाता है फिर आपका बैलेंस ओफ कैस बुक कि कैस बुक का बैलेंस के नोटरी कोडि इन फिर रॉंड है पर रूंड ही suficiente अपने अमाउंट लिख दी सब्रूद में सब्सिट पोश्ट इडिए जनाजर एक का टोटल के आपने लेकिन पोश्ट कर दिया उसको दूसरे में एर्र इन बैलंसिंग ऑफ दा टोटल ऑफ दा लैजर आपने लैजर के जो माले आपने दस लैजर अकाउंट बना दिये उनके टोटल करने में अपने गलती होगी तो वह पकड़ी करेंड यहत्त लिए प्रेटर अगर आपने लीश्ट बनाते हो तो वहांपर अगर कुछ घड़बर होती को आपने क्रेटर बना जाया तब भी है गलती आपकी ट्रेल बैलंस के थूडिश्ट की जा सकती है सम बैलंस ओफ लैजर इस नोट रिकोड़ी इन ट्रेल बैलस अग नेक्स्ट बनाता है one amount has posted twice in a ledger hence wrong balance transfer in the trial balance कि आपने एक ही amount को दो बार ledger में डाल दिया को जनल एंटरी थी उसका आपने दो बार ledger में डाल दिया आपको याद दिया कि दूसरी बार नहीं डालने थी ठीक है तो इस condition की जो होती है, वो आप कहा से डूञ सकते हो, trial balance के तृँ में पता चल जाता है, अगर फिर भी ना पता चले अपको कि जी क्या कुछ होता है ऑगर फिर भी ना पता चले तो उसके regarding क्या है? उसके regarding फिर आपको suspense account बनाना पड़े जब आपने सारे लगा लिए और उसके बाद भी आपसे कुछ नहीं हुआ तो उसके क्या करेंगे आप इसके बाद आपका क्लासिफिकेशन ओफ एर्र के रिगार्डिंग नेक्स्ट हम चलते हैं क्लासिफिकेशन ओफ एर्र क्लासिफिकेशन ओफ एर्र देखिए नमबर वन ओमिशन अगर आप भूल जाते हो तो वो एर्र हो सकता है पोस्टिंग का आपने पोस्टिंग गल्द कर दी तो वो एर्र हो सकता है या प्रिंसिपल आपको रूल ही नहीं पता कि परचेज और अकाउंट में नहीं फरनीचर अकाउंट में करते हैं हम डैबिट या फिर कमिशन ठीक है तो उस कंडिशन में सबसे पहले क्या देखिए ओमिशन कंप्लीटली या तो आप सारा की सारी एंट्री भूल गई हो या है फिर अमानको stretch है स्थाल भी कर्यक्त है लेकिन अकाउंट ही रौंग है अमाउंट ठीक है साइडबी ठीक है इनकी क्रैकिडिट साइड करने दी लेकिन कहा है अकाउंट गलत हो गया यह रिकोडिंग्टॉइस आपने दो बारी कोडिंग्गे सारे कि सारी यह किसकी से रिलेटेड अगर कोई ट्रांजेक्शन है बाट दे आर नोट इंक्लूड इंडी ट्राइल बैलेंस बिकोज देर वाज नो रिकोर्ड फॉर दें इन दी बुक ओफ अकाउंट एज अड़ेस्ट्मेंट आप यह मान लो कि अगर कोई करेंट एकाउंट बना रहे हो लेकिन आपको बाद में पता चलता है कि आइटम डिकोर्ड नहीं की गई तो उसके रिगार्ड हम एडजेस्ट्मेंट का पराधाओं रखते हैं तो सबसे पहले क्या कुछ आता है इसके इंदर देखी फर्स्ट में आता है क्या करेंगी डेबिट तु कंसर्ण एसेट अकाउंट लाइकका आपने लगा दिया मशीनरी हो गया तैंक क्रेडिट कर दो डूंटी एसकर ड्रीएक प्रेडिट का बैलंस होता है डेबिट बैलंस इट जो आप बनाते हो है आँ ठीक है मौलिक यहाँ अपने लायबिलिटी सब बैलेंस क्या होगा क्रेडिट और तो अगर डेबिक है अगर एक इसको किसी बी माज्व पर अपने यहां पर मसीनरी लिख दी क्या गणी घूगा अगर इसको गरता हूं इसको में मशीन की वैल्यूमाट कर रहा हूं तो इसलिए depreciation account को कर दिया debit और यहां पर machinery की value क्या कर दिया कम क्योंकि depreciation लगने थे machine की value है वो क्या हो जाती कम हो जाती है फिर इस depreciation को transfer करते है profit and loss account पर अब depreciation debit क्या था अगर इसको हमें transfer करना खतम करना profit and loss के थुरू तो profit and loss account debit to depreciation account हो जाएगा ठीक है इसके साथ साथ आपको मैं यह लिखना चाहिए आपको कि कहां कहां entry जाती है depreciation की number one हम इसको लेके चलते हैं तो first one अपने पास होता profit and loss account में profit and loss account में इसके entry जाएगी debit side कहां पर जाएगी debit side अगर मैं balance sheet की बात करूँ तो यह जाती है asset side कि side जाएगी asset side और क्या करते हैं सर अगर्ट्री सेण दे रकाओ और जेस् न ना दे रखा हो तो उस condition में यह सिर्फ पिं대 में चला जाएगा कहां जला जाएगा कहां यांपर कि जब शिर्फ trail balanceThis में दे रखा हो तो उस condition में यह सारी कि सारी क्या हो जाएगी सर सिर्फ PNL मेंटरी जाएगी और कहीं नहीं जाएगी अगर सिर्फ ट्रायल बैलन्स में डैबिट साइड लिख देंगे फिर नहीं लेखेंगे अपको यह समझ में आ गया हुगा इसके बाद है अगर बैड़ डैट्स एंड डाउटफ फुल डैप्ट से तब यह डिसकाउंट है और प्रोविजन है तब क्या कुछ कंडिशन करनी है तो पहला देखेंगे बैड़ डैट्स अभी डैटर भी हमारी क्या होती एसेट होती है डैटर वह वह एक्ती जिससे हमें पैसा लेना है जिसको धार माल बेच्चा था इसको बोलते हैं डैटर अगर हमें डैटर को कम करना है माले पहले हम 10,000 रुपे किसे से लेने थे लेकिन आप बोल देगा नहीं मैं 2,000 ने देऊंगा अपने आपको लगता है कि 2,000 रुपे तो मेरे बैडड डैट्स हो जाएंगे डूब जा करते हैं अर्म नर्मल्य उसको डैबिट करते हैं किया करना अपड़ा लिए क्रैडिट किस नाम से जो नुक्सान हो रहा है बैडडेट्स की नाम बैडड़ में रिटरन आफ कर देर कि डैटर में से अब चले गए हैं अब इस बैडड डैर्स को क्या करना है मोंकि आपने माल लिया देखो 10,000 थे आपने माल ले कि 2000 पर बेट्ट हो जाएंगे 2000 पर आपके डूब जाएंगे अब इस 2000 आपको लगता है कि सरी मेरे बेट्ट हो गए तो इसके रिकार्डिंग आप क्या करोगे प्रोविजन बनाके चलोगे इसको खतम करने के लिए क्लिए प्रोविजन बना दिया है अब जो तो यह provision आपने बनाया है इस provision को कहां डालोगे पी एएनल अरगा ट्रोविजन को क्या कहा था डेबिट किया गया था सर अब इसको खतम कर देंगे तो pntl में डाल देंगे पीनल में तो से क्रेस को नहीं है जो क्रेडिट कहां से करेंगे P&L से करते हैं हो सकता है कि आपका कुछ पैसा आ भी जाए आपको पहले लगता था कि नहीं यह डूब जाएगा लेकिन अब आपको लगता कि आ जाएगा तो कैस अकाउंट डैबिट सिंपल सा एक रूल है अगर आपको नॉमिनल अकाउंट पर्सनल अकाउंट और रियल को रूल याद ली रहते हैं सिर्फ एक याद रखना है पैसा आ रहा तो बिजनस के अंदरे हजार रुपे हो जाएगा ठीक है दो के दो मिल गए सारा का सारा डाल देंगे अब बैडडेट से रिकवर हो गए है तो आपने पी अनल से पहले दो हजार रुपे चार्ज कर ले थे यहां पर कितने से हजार रुपे हो आपको आ गया हुए इसके बाद दे रखा है यह तो आपका देखो यहां तक अभी तक हमने क्या किया अभी तक हमने क्या था बैडडेट्स एंड डाउटफुल डैट्स के रिकार्डिंग अब हम पढ़ेंगे डिसकाउंट और प्रोविजन के रिकार्डिंग देखिए तो सबसे पहले दे रहा है प्रोविजन फोर डि प्रोविजन फोर डिसकाउंट और आपने देखा हो तो जो प्रोविजन बनाते हम प्रोविजन को हम क्या करते हैं अगर प्रोविजन के ठ्रू डाल रहे हैं तो उसको क्रेडिट कर दें पिछे भी हमने क्या क्या अब अगर डैटर है डैटर कौन से होते हैं जिन से हमने प प्यूहम तो चछी तो अगले क क्राइटर घूत हो गया तो क्छा हो गया दिस्काउंट किसे से डिस्काउंट से लेकिन इसके अगर basic entry करना तो यह था चोटा सा topic इसके रिगार्डिंग अब हम बढ़ते हैं इसके कुछ एक्जामपल की तरफ यह देखिए भी क्या कुछ दिया गया इसके अंदर फर्स्ट वन debtor note सबसे पहले इसमें निकालना सबसे पहले तो provision for doubtful debts का formula देखिए आप कैसे निकालेंगे सर बैडड़ डैटर जितने थे माले दस हजार थे ठीक है बैड़ कितने थे दो हजार तो बच गया कितना आपके पास सर आठ हजार रुपे बच गया हमारे पास प्रोविजन की रेट देखो यहां पर रेट ओप प्रोविजन फोर डाउट फुल डैट्स रेट हमालेंगे दस परसेंट और डिवाइड बाई सो कर देंगे प्रोविजन कितने का बन गया आट्सो रुपे गया कि निकालने का तरीकान était नेक्स्ट अपना प्रोविजन फूर डिसकाउंट ओन डेटर के रिकार्डिंग दिया गये है ठीक है इसमें क्या कोछ ने प्रोविजन for discount on debtor में debtors minus budget minus amount Minor portion doubtfully जो आपने ये बनाया न उपर पहला तकार में लिपके बैडार की वैड़ों कि फिर उसका प्रोविजन बनाया फिर रेट ओफफड़ डिस्काउंट फिर डाघ्र को discount दोगा है कि फष्ट सैक्ट और आपका तर्द देखीं तर्ड में क्या दिया गया है ba accounting treatment yeah accounting treatment in debit side of profit and loss account profit and loss की debit side में आप क्या-क्या accounting treatment करोगे क्योंकि हमें पता है कि एक टो p&l में जाता है एक balance sheet में आता आपका ठीक ना बैड़ेट्स वाड़ा तो p&l में क्या करोगे पीणल में दो तरीके सेंट्री प्रोविजन जोड़ दोगे और फिर दोनों में से आप क्या करोगे और प्रोविजन फोर डिसकांट अलग से लिखोगे डिस्काउंट वाली जो टोपिक लाइन है वह अलग लिखनी है P&L में और बैडड़्स में प्रोविजन फूर डाउटफुल डेट्स अलग रिखना है कहने कर देखी यह जो आपका बैडड़्स और प्रोविजन फूर डाउटफुल डेट्स यह तो लिखने एक जगे हैं कह balance sheet की asset side की accounting treatment क्या होगी accounting treatment in the asset side of balance sheet debtor debtor में से bad debts गटाएंगे bad debts में से provision for hopeful debts और फिर discount सारे गटा देंगे यह simple रहेगा तो यह था आपका सारा का सारा bad debts घोखो सबसे पहले क्या बनता है फिर क्या बनता है प्रोविजन सर किसके रिकाड़िंग इसी के रिकाड़िंग प्रोविजन फॉर बैड़ फिर फिर आप क्या करते हो डिसकाउंट देते हो तो वर्ड यूज करेंगे प्रोविजन फॉर डिसकाउंट on debtor यह इसके बाद ही आएगा ठीक है तो यह करना आपको यह complete process रहेगा तब का इसी के तरीके इसको follow करना है next point है अपना receiving of discount क्या है receiving of discount on credit receiving of discount on credit क्या कुछ दिया गया इसके अंदर पहला receiving of discount on creditors of current year in the next year अगर creditor से आपको discount मिल जाए तो एक पते को debtor से discount थी अब अगर creditors से discount मिल जाए तो क्या है provision for discount on credit account debit to P&L account आपको benefit होगा ना प्रोफिट एनलोस की credit side में चला जाएगा प्रोफिट में आपको profit होगा डेटर क्रेटर क्रेटर कोई भी छूट दे आपको देने से 10,000 सप्लायर को और आपने दिया 8,000 तो दो जार पर आपके बच गया तो P&L की क्रेटर में लिख दी किस नाम से इसकी यह आपकी क्रेटर की किसकी provision for discount on credit को कहां जाल देंगे provision for discount on credit को हम इस दो जगे परेंटरी कर देंगे ठीक है नेक्स्ट आता है outstanding expenses आपका outstanding expenses के रिकारड़ी देखी क्या किया गया है outstanding expenses वो होते हैं कि जो खर्चा आपने कर दिया है लेकिन अभी तक जैसे लाइक आपने किसी से काम ले लिया और उसको salary नहीं दिया इनके बारा महिने काम ले लिया और एक महिने के अब कड हुए थे उद्य हुए थे बट अन पेड ओन दी डेट ऑफ दा प्रिप्रेशन और फाइनल अकाउंट तक उसकी पेमेंट नहीं की गई थी तो फाइनल अकाउंट तक उसकी पेमेंट नहीं की गई तो उसको क्या बोलेंगे आउट्स्टेंडिंग एक्सपैंसिज हम वारी उज़ करते हैं अच्छा इसका क्या रहेगा सीन सर्फ ट्रेडिंग काउंट एंड प्रोफिट एंड लोस अकाउंट में तो यह चला जाएगा डैबिट साइड कहां चला जाएगा डैबिट साइड और एड कर देंगे इसको किसको कंसर्ण एक्सपैंसिज में तो यापको याद रखना कहां कहां उसको लिखती है तो एंट्री क्या है आपको यह जो में लिख रहा हूं साइड में यह कर लेना वही चीज़ें यहां पर लिखी यह फिर भी पर देते हैं एक्सपेंसिज अकाउंट डैबिट ठीक है एक्सपेंसिज तू आउट्स्टेंडिंग इस्पेंसिज उसमें जोड़ देंगे प्रोफ अपने रिचार्ज कर वाले तीन मेने का जीयो का श्योंट रूपें में तो आपका आगया प्रिपेंसिज कहने का मतले कि अपने पेइमेंट कर दी लेकिन अभी इसका यूज करना बाकी है डाइक्सपेंसिज विचार रिलेटी टू दा नेक्स्ट येर बट पेड़ इन दी केविट सेट में का करवबं टो इसको लाइगे अशेट साइड कहां पर आएगए सराम आने प्रिपेंसेज होता है हमें और साथ कि सीचे मैं एक्जांपल दिया था कि next year के अपने expenses है लेकिन अभी पेकर जैसे तीन मेने का रिचार्ज है करवा लिया आपने आज के दिन ठीक है तो उसको क्या बोलेंगे आपको prepared expenses ओके next आता है earned income या accrued income एक ही बात है क्या कुछ दिया गया है some income earned but not received by the end of the current year कि अभी तक आपको मिला नहीं है उसको बोलते और निकम अगर expenses की बात है तो कया है इसर आपने खर्चा करवा लिया है लेकिन अभी तक उसकी payment नहीं किला एक किसी से काम ले लिया है अब आपने काम कर चुके हो ठीक है आप किसी के पास जाके काम करके आए हो लेकिन आपको पैसा नहीं मिला उसको बोलते हैं अक्रूड इंकम लेकिन अगर कोई आपके पास आके काम कर गया और आपने उसका पैसा आप तक नहीं दिया या final account तक बनाने तक तो उसको क्या बोलें हम उसको बोलते हम outstanding expenses तो इसकी क्या entry होगी या क्रूड वाले की या earned income या crude income की वही सर PNL account में तो क्या करेंगे PNL account की credit side में आ जाएगा और credit side में क्या करेंगे add कर देंगे in concern income क्योंकि income है नहीं तो इसलिए add कर देंगे और balance sheet में कहा हैगा balance sheet में asset side कहां लिख देंगे asset side balance sheet में लिख देंगे कहां पर asset side तो आपने एक चीज़ notice की हो तो अभी तक दो चीज़े ऐसी है जो हम asset side लिख चुके हैं पहला first one तो आपका आता है asset side में क्यां लिख रहा हूं कि asset side कहां लिखते हैं asset side लिए asset में जो हम लिखेंगे first one तो क्या आएगा first one तो आता है आपका asset में prepared expenses क्या आता है prepared expenses और second क्या ता आपका second आता है आपका accrued income थीक है यह क्या होगे आपकी asset side कहां पर आजयेंगे आपकी asset side ठीक है इसके बाद आता है un earned या un accrued income या income received in advance इंकम received in advance यह आपकी लिखते हैं liability side में कहां पर लिखते हैं liability में तो liability side में दो चीज़ें आएंगी एक तो आपके outstanding expenses ठीक है और एक आपके पास आता है advance जो आपको मिला है वो अभी कि हम जो पढ़ने वाले हैं तो देखी क्या कुछ है इसके अंदर अकुरूड इंकम के रिगार्डिंग क्या कुछ दिया गया है सबसे पहले नोट अंड बट रसीवड इन अडवांस अपने कमाया नहीं है लेकिन मिल गया है इट विल बी डिडेक्टिर फ्रॉम कंसर्ण इंकम इन क्रेडिट साय देखी क्या है और लेस कर दे इंगी कंसर्ण और अक्रूड इंकम यह इन सभी पॉइंट को करते टाइम एक चीज आपको द्यान में रखने हो यह कि अगर उसी एर से रिलेटिड है तो पेनल में लिख देंगे माले कि आपको बारा मेहने का खर्चा लिखना है लेकिन आपको ग्यारा मेहने का ही खर्चा आपने किसी को पेमेंट की है तो एक मेहने का ओर आउट शेंडिंग देखागे लिख दो लेकिन अगर आपको 13 महीने की payment मिलेगी तो उस महीने जो P&L बनाते हो तो 12 महीने का है तो उसको less कर दो तो यही सिस्टम बच इनके 12 महीने के अंदर अंदर जो है actual में जो बनता है वही आपको लिखना है और कुछ भी नहीं लिखना है इसके अंदर next अपना है interest on capital क्या आता है interest on capital के regarding जिया गया it is an expenses for the business कहां कहां दिखाते है interest on expenses को P&L के debit में profit and loss account के कहां डाएंगे debit side और balance sheet की liability side balance sheet की कहां दिखाएंगे liability side add कर देंगे in capital capital add in capital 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 क्या करण दिखेंगे इंटरस्टाउन capital के entry ठीक है तो billing sight कर देंगे debit to interest on capital और balance sheet के liability में capital में capital में capital क्या करने करतें एड का मतलब हो गया कि सर्केपिटल का balance होता credit जोड़ दो और credit कर दो को म् cnsh interesthood and drawing regarding दिया गए हैं interest Woo जो है profit and lows account दो क्या कर देंगे at credit side लिख देंगे और balance sheet में कहां लिख देंगे लायबलिट opened & Vancke our last programming in capital less in capital ठिक है less in capital or capital में से क्या कर देंगा उसको less कार देंगे तर्दर प्राइस और क्या होता है कि उनर जो ले के आता है capital means जो owner पैसे ले के आएगा तो उसके बदले तो उसको भी आज मिलेगा इसलिए capital में क्या करते हैं उसको add करते हैं और drawing क्या होता है जो owner ने पैसा निकाल लिया तो capital में से क्या करेंगा इसको कम कर देनी बस यह हिंपल साथ हापका है ठीक है और इसके बाद दिया गया है फिर आपका डैफर्ट रिवैन्यू एक्सपेंडिचर के रिगार्डिंग दिया गया है कि डैफर्ट रिवैन्यू एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता कि आपने कोई ऐसा खर्चा कर दिया बड़ा जिसका बेनेफिट आपको कई सालों तक मिलेगा उसको बोलते हैं क्या डैफर्ट रिवैन्यू एक्समेडिचर लाइक एडवटाइजमेंट आपने एडवटाइजमेंट पर स्पोर्ज करों कि 10 लाइक रुपीज इन्वेस्ट कर दिये लेकिन आपको लगता है कि इसका बेनेफिट आपको 10 यह तक मिलेगा 10 यह तक इसका बेनेफिट मिलता रहेगा तो यानकि हर साल आप क्या करोगे पी एनल से एक लाख रुपया क क्योंकि एक लाख अपने P&L से चार्ज कर लिए कहां से चारज कर लिए Profit and Loss Trans are ठीक है तो यहां पर बैलोस अकाउंट में करते हैं हो और बैलेंस इट में हम करते है इससेट साइड में हैं इसमें क्या करेंगें जो पी ईनल में वही पाठ लिखेंगे जो ओनली वन औन पार्ट in only one पार्ट जो एक पार्ट जाप mungkin रिमेंइन पार्ट रिमेंगे रिमैंइन्छ सब्सक्रानार तो सब्सक्राइब करते हैं कि कोई भी आपने ऐसा बड़ा ख़र्चा कर जिसका बैनिफिट कई सालों तक मिलेगा तो उसको हम एकदम P&L से चार्ज ने करकर धीरे-धीरे करके प्रोफिटेंड लोस से चार्ज करते हैं और रिमेनिंग बैलेंस हम बैलेंस इट में लिख देते हैं फिर देर आपका लोस बाइफायर कि जब आपका कोई स्टोक है वाग लगने के कारण उसका नुक्सा ट्रेडिंग काउंट कोर देंगे डैबिट क्या करदेंगे eddैबिट माइनस कर देंगे इंट परेज दो इसको इन कर दोगो ट्रेडिंग इंसुरेंस कंपनी ठीक है, अगर आपको जो अमाउंट इंसुरेंस कंपनी से नहीं मिली, उसके बारे हम बात करते हैं, इसके अलावा बैलनशीट में क्या लिखेंगे? बैलनशीट में लिखेंगे सरे एटसेट साइड, कहां लिखेंगे? एसेट सेट जो amount received होगी amount received from insurance company insurance company ठीक है तो जो loss by fire का सिस्टम है क्या है आगर simple loss होगा आपने insurance नहीं करवार आठा तो एक एंट्री trading count की debit में लिख देंगे purchase में से less कर देंगे क्योंकि कि किसकी बारें करें स्टोक के बारें किसके बारें करें हैं श्टोक के बारे में बात कर लेकिन अगर आपने इंस्वरेंस करवा Mang yeah और फिर पर टुस्यों डाल देगी ठीक है है किया कुछ लिखा गयए है पहला if such goods are insured the insurance company has agreed to pay the claim then क्या-क्या insurance claim account debit to trading count और if insurance company pay only a part of amount तो insurance account debit profit and loss account debit to trading इसमें जो note received है वो लिख देंगे इसमें जो received है वो लिख देंगे इसमें trading count को कर देंगे ठीक है ओके फिर आता आपके पास क्या कुछ दिया गया इसमें note के के रूप में नोट के रूप में पहला नोट टोटल अमांट ओफ लोस विल बी डिरक्टिड फ्रॉम पर चेज ठीक है यह यहां पर वही चीज जी बताएगी जो मैंने बताया है तो बस इसको ज्यादा करने की जुरूरत नहीं क्या का था ट्रेडिंग काउंट में तो सर इसके बाद आता है क्लोजिंग स्टोक के रिगाड़िंग इसके बाद जो दिया गया है वो दिया गया क्लोजिंग स्टोक के रिगाड़िंग अब क्लोजिंग स्टोक का आपको पता है क्लोजिंग स्टोक की जो एंट्री करते हैं क्लोजिंग स्टोक जो अन्सोल्ड श्टो एक तो था अपका कंसेप्ट कंवेंशन यह कंवेंशन है कौन सी कंवेंशन है कंजरवेटीजम रूडी वाधिता का सुधानत क्या है यह रूडी वाधिता का सुधानत ठीक है यह convention है concept नहीं है कि फ्यूचर में होने वाले लोज को तो लोज मालो लेकिन फ्यूचर में वाले प्रोफिट को प्रोफिट ना मालो तो closing stock के regarding देखिए तो वही बात इसमें आएगी कि सर closing stock में हम क्या क्या करेंगे तो closing stock के अंदर सबसे पहले वही trading count में कहां डालेंगे trading count की credit side लिख देंगे credit side और balance sheet की कहां लिख देंगे asset side balance sheet की कहां लिख देंगे asset side ठीक है जैसे आपको याद हो तो मैंने कहा था कि अगर depreciation सिर्फ trial balance में दे रखाओ तो उसके entry कहां करते हैं उसके entry करते हैं trading count में कहां करते हैं प्रोफिट and loss account की debit side कहां अगर depreciation सिर्फ trial balance adjustment में ना देकर trial balance में दे रखाओ उसको P&L में करते हैं इसी तरीके से closing stock closing stock अगर सिर्फ trial balance में दे रखाओ तो उसको हम कहां लिखेंगे सर उसको हम लिखते हैं balance sheet में एक हां लिखेंगे balance sheet में यह याद रख लेना कि अगर trial balance में closing stock दे रखाओ सिर्फ यहां लिखेंगे देता हूं कि initial adjustment में ना हो closing stock दे रखाओ तो उसको हम balance sheet के asset side में लिखेंगे उसको trading count में नहीं डाल लेंगे नेक्स्ट कंसेप्ट आता अपना इंट्रस्ट ओन लोन के रिगाडिंग इंट्रस्ट ओन लोन क्या करेंगे outstanding amount of interest कि एड़ कर देंगे loan account क्या outstanding interest on loan के amount को हम एड़ कर देंगे loan account में ठीक है loan account पर का liability side में तो यह था अपका interest on loan ठीक है interest on loan क्या होता है यह चो concept है हम आपको पता होगा कि अगर इस दो तरीके होते कंपनी ने मतलब किसी को ब्याज किसी को loan दे रखा है तो asset side होता है और liability side कौन से होता है company loan ले रखा है company ने लोन ले रखा है ले रखा ले रखा ले रखा तो ब्याज देगी ब्याज देगी तो उसका खर्चा होगा तो इसको हम कर देते है पेनल में ठीक है next आता आपका फिर charity के regarding किसके regarding है charity के regarding दिया गया देखी क्या है charity के regarding जो दिया गया है उसमें दिया गया है sample या तो charity में दे सकते हो या sample के रूप में दे सकते हो या फिर donation दे करते हो या फिर आपका loss by theft भी हो सकता है चोरी हो सकता है समान वह इन सब को कर देंगे debit और जो आपका किसका यह मैं बात कर रहा हूं सर्फ परचेज यानिकि आपका गूट्स की चोरी होती है गूट्स डोनेट करते हो गूट्स के sample की रूप में customer को देते हो या charity की रूप म करते हैं हम करवा कशन परचैज का मंट परेडिट गेन अगर समासे चला तो क्रेड़ कर देंगे परचैज को कंव. नाजन देट कर देंirsiniz हैं इसमें Dan यहां पर लिखा ना सिर्फ आप यहाद कर लेना इससे आपका कम चल जाएगा इसी तरह बात करते हैं तो ड्रोविंग की ठीक है ड्रोविंग के रिगार्डिंग देखी क्या कुछ दे रखा है इट विल बी डिड़क्टीड फ्रॉम दा पर्चेज इसके एंट्री और सबके एंट्री दे रखी तो आपको इस लिए अलग लग लिखके दिखा रहा हूं ताकि आपको थोड़ा सानी रहे डैबिट साइड लिख देंगे लेस कर देंगे लेस इन पर्चेज पर्चेज में स अगर आप मतले कि पैसे निकालते तो कई सकांट डेबिट्सुरी ड्रोओं कांट डेबिट पर्चेज से कैस चला गया जब बिजनस से क्या गया बिजनस से समान गया तो यह था अपना सारी की सारी एंट्री यह लेक्च्र आपको कैसा लगा हमें कॉन्मैंट वोक्स में प्रुड़ताई, thank you.